तो जल्दी से जल्दी यार सब्सक्राइब कर दो यार चैनल को, और बगल में जो घंटी का आइकन है उसको भी दबा दो, और साथ ही साथ ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करना ताकि मेरी वीडियोस आप सबसे पहले देख पाएं।
हेलो गाइस, सो गाइस आज का ये वीडियो इतना ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है उन क्यूबर्स के लिए जो कि अपने आप को एडवांस्ड क्यूबर बनाना चाहते हैं या फिर अपना टाइम बहुत ही ज़्यादा रिड्यूस करना चाहते हैं, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Colour Neutral आप कैसे बन सकते हैं। सबसे पहले ये बता देता हूँ कि Colour Neutral का मतलब क्या होता है और हम Colour Neutral कैसे बन सकते हैं, तो इस सब बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो है। ओके, और Colour Neutral का सबसे पहले मतलब क्या होता है उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से जल्दी, क्योंकि इस वीडियो इस चैनल पे आपको क्यूबिंग रिलेटेड क्वालिटी कंटेंट मिलता रहता है। और जल्दी से जल्दी बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि आप कभी भी मेरे वीडियोस मिस ना कर पाएँ। ओके, और वीडियो बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल है तो एक लाइक एम रख देता हूँ, बहुत दिनों बाद लाइक एम रख रहा हूँ तो डेफिनेटली आप लोग पूरा कर देंगे। लाइक एम है सिर्फ 400 लाइक्स, तो बहुत ही छोटा लाइक एम है, तो बस यार पूरा कर दीजिएगा। और अगर यार आप CUBELELO पे प्रोडक्ट्स खरीदते हैं तो मेरे लिंक के थ्रू खरीदिए, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. सारे क्यूब्स का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, अगर आप उससे खरीदते हैं तो चैनल को थोड़ा सपोर्ट मिल जाएगा। ओके, और अगर आपका जो ऑर्डर है वो 500 से अबव है तो INDIA कोड यूज करेंगे तो आपको एक discount भी मिल जाएगा। ओके, और इस संडे को मैं इससे नेक्स्ट संडे जो आने वाला है उसमें मैं करने वाला हूँ तीन क्यूब्स, तीन बजट स्पीड क्यूब्स की अनबॉक्सिंग। बहुत इंटरेस्टिंग अनबॉक्सिंग होने वाली है। बहुत कमेंट्स आ रहे थे कि इस क्यूब को खरीदो, इस क्यूब को खरीदो, तो वो वीडियो जरूर देखिएगा। तो चलिए आज मैं टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ ज़्यादा, और चलिए सीखते हैं कि हम Colour Neutral कैसे बन सकते हैं। तो सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि Colour Neutral का मतलब क्या होता है। अब देखिए, आपने जब से स्टार्टिंग से क्यूबिंग सीखी होगी, चाहे आप बिगिनर मेथड से सॉल्व करते हैं या आप एडवांस्ड मेथड से सॉल्व करते हैं, आप क्या करते होंगे, आपकी आदत है, और ये बहुत सारे लोगों की आदत होती है कि आप हमेशा वाइट कलर से स्टार्ट करते हैं। और एक्चुअली हमारे यार थिंकिंग ही ये बन चुकी है कि हमें वाइट कलर से ही प्लस बनाना है, फिर हमें फर्स्ट एफ ट्वेल्व करना है, और हमेशा जो O L L P L L होगी वो येलो पे ही होगी। बट Colour Neutral का मतलब ये होता है कि आपको जो भी इजी लगे, यानी जो प्लस आपका जल्दी बन रहा हो उससे आपको क्या करना है, प्लस बनाना है। यानी देखिए, अगर मैं इसको पूरा स्क्रैम्बल कर लेता हूं, जैसे मैंने ये स्क्रैम्बल कर लिया, अब देखिए मुझे क्या लग रहा है कि देखिए इसमें तो एक्चुअली इनडायरेक्टली वाइट ही जल्दी बन रहा है, बट मैं एक मिनट आपको कुछ क्रिएट करके दिखा देता हूँ। देखिए मान लीजिए जैसे मैंने यहाँ पर देखा, मैंने स्क्रैम्बल कर दिया क्यूब को, अब मैं देखूंगा कि कौन सा प्लस जो है वो इजीली बन रहा है। तो देखिए व्हाइट में एक पीस ऑलरेडी अरेंज्ड है, और अगर मैं बात करूं येलो की, तो देखिए मुझे क्या करना होगा, एक दो तीन, तो देखिए मेरे दो पीसेस ऑलरेडी अरेंज हो जाएंगे और इसका जो रेड वाला पीस है वो भी हमारा सही पोजीशन पे लग जाएगा। एंड लास्ट पीस जो कि हमारा यहाँ पर है उसको लगा के हम प्लस को बना सकते हैं। तो मैंने इस बार वाइट नहीं बनाया, येलो बनाया, क्योंकि मुझे लग रहा था कि ये तेज बनेगा और इजी बनेगा। तो Colour Neutral का यही मतलब होता है कि आप, जरूरी नहीं है कि आप वाइट से ही हमेशा प्लस बनाएं या एफ टू एल सॉल्व करें। आपको जो कलर ऐसा लगे कि जल्दी बन रहा है, आपका टाइम सेव कर सकता है, आपको हमेशा उससे प्लस बनाना ट्राई करना है। ओके, अब देखिए यार क्या होता है एक्चुअली, मेन हमारे पास सबसे बड़ी uh, हमारे पास वो प्रॉब्लम क्या आती है Colour Neutral के टाइम पे एफ टू एल की, क्योंकि देखिए अगर आप Colour Neutral हैं और आपने दोनों लेयर्स को सॉल्व कर लिया किसी भी तरह से, लाइक मैं अगर बात करूं किसी की एग्जांपल लूं कि ब्लू हम बना, येलो की अगर मैं बात करता हूं कि येलो हम बना रहे हैं, तो देखिए मैं एक बार एफ टू एल सॉल्व करके फिर आपको एक चीज बताता हूं जो कि हेल्प करेगी आपको। आई थिंक एक मिनट मैं सॉल्व करके बता देता हूं आपको। मैं अब मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि क्या मैं Colour Neutral हूं। तो बहुत कोशिश कर रहा हूं यार मैं, अभी तीन चार कलर पे मेरे एक्चुअली हो चुका हूं मैं Colour Neutral, दो तीन बचे हुए हैं, ब्लू एंड जो ऑरेंज है वो मेरा अभी बचा हुआ है। तो Colour Neutral का क्या तरीका होता है कि Colour Neutral हम जल्दी से जल्दी बन सकते हैं, उसका क्या तरीका होता है ये भी बताऊंगा मैं। सबसे पहले बात करते हैं कि Colour Neutral में सबसे ज्यादा हमें प्रॉब्लम कहाँ आती है। तो देखिए जैसे हम एफ टू एल सॉल्व करते हैं, जैसे मैं व्हाइट कलर की अगर मैं बात करूं तो देखिए मैं अभी से सॉल्व करके दिखाता हूं आपको। तो देखिए जैसे मैंने प्लस बनाया, अब मैं क्या करूंगा, व्हाइट की मुझे इतनी आदत हो चुकी है कि मैं जब एफ टू एल पेयर को देखूंगा तो मुझे पता है कि ये वाला पेयर और ये वाला एज पीस हमारे कॉम्प्लीमेंट्री है, यानी ये दोनों पेयर अप होंगे। बट दूसरे कलर्स में मुझे ये नहीं पता, क्योंकि मुझे दूसरे कलर्स का सीक्वेंस ही नहीं पता, क्योंकि दूसरे कलर में मुझे प्लस का ही सीक्वेंस नहीं पता, तो मैं एफ टू एल का सीक्वेंस क्या करूंगा। लाइक मैंने ऑरेंज अगर प्लस बनाया तो देखिए मेरे को क्या पता करना है, सीक्वेंस क्या होना चाहिए एजेस का, व्हाइट ब्लू येलो ग्रीन। अब मुझे याद ही नहीं है, ये नीचे ऑरेंज बनना चाहिए तो येलो मैं पहले लगा दूंगा, फिर मैं भूल जाऊंगा यार कौन सा पीस लगाना है। तो सबसे ज्यादा लिमिटेशन ये आती है हमारी कि हमें कलर्स याद नहीं होते। तो Colour Neutral बनने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप जिस कलर से बनाते हैं, मैक्सिमम लोग जो इस वीडियो को देख रहे होंगे व्हाइट ही कलर बनाते होंगे। मैं अब सो अब आपको बोलता हूं कि आप व्हाइट कलर को बनाना छोड़ दीजिए, कोई भी एक कलर सिलेक्ट कर लीजिए जिससे आप Colour Neutral बनना चाहते हैं। एक एक कलर करके हम सीखेंगे। लाइक मैंने येलो कलर सिलेक्ट कर लिया, आप व्हाइट तो आपको आता है, बट आपको येलो जो है वो सबसे इजी पड़ता है व्हाइट के बाद, क्योंकि इसके जो एफ ट्वेल्व पेयर्स होते हैं वो बिल्कुल व्हाइट जैसे ही होते हैं, क्योंकि ये इसके अपोजिट कलर है, ठीक है। तो आप पहले येलो कलर को कलर न्यूट्रलिटी से बनाना सीखिए। कलर न्यूट्रलिटी से मतलब आप अब येलो पे ट्राई कीजिए कि येलो जो है आप प्लस बनाएं, देन इसकी एफ ट्वेल्व सॉल्व करें, और जो व्हाइट पीस है वो आपका ओ एल एल और पी एल एल के पार्ट में आए, यानी लास्ट लेयर में आए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, येलो को ट्राई करना है। उसके बाद जो रेड ग्रीन ब्लू ऑरेंज आपके कलर जो बचे हैं उनको आप बाद में ट्राई कीजिए, यानी येलो आपका कलर neutral, आप येलो पे हो गए, व्हाइट पे आप ऑलरेडी होते हैं, मैक्सिमम लोग व्हाइट पे ही होते हैं। रेड है आप फिर उसको कीजिए, किसी को भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। रेड, फिर रेड को जब आप सिलेक्ट कर लेंगे तो आपको क्या करना है, दूसरे कलर्स को भूल जाना है, यानी व्हाइट और येलो जो आपने सीखे थे उनको कभी यूज नहीं करना है, फिर आपको रेड को ही यूज करना है। जब आप रेड को सीख लेंगे फिर आपको दूसरे कलर्स ऐसे ही इस साइकिल को चलाते जाना है जब तक आप पूरी तरीके से कलर neutral नहीं बन जाते, ठीक है। कलर neutral में आपको सिर्फ एफ ट्वेल्व और प्लस सीखना है, क्योंकि ओ एल एल और पी एल एल जो होती है वो किसी भी कलर से आपके ऊपर आए, लाइक ग्रीन कलर की O L L P L L आ रही है, येलो कलर की आ रही है, बहुत सिंपल होती है क्योंकि केसेस बहुत सिंपल होते हैं। हेडलाइट हमें दिख जाती है चाहे कोई सी भी कलर की हो, प्लस हमें दिख जाता है चाहे कोई सा भी कलर का हो। तो मेन हमें लिमिटेशन क्या है कि हमें एफ ट्वेल्व सीखनी है कलर न्यूट्रलिटी से, हमें प्लस बनाना सीखना है कलर neutral से। ओके, लाइक मैं अगर बात करता हूँ, चलिए अब आपको सबसे ज्यादा एग्जांपल मैं येलो कलर का देता हूँ। तो लाइक मैं येलो कलर की बात कर लेता हूँ एक बार। सो देखिए जैसे मैंने येलो कलर का जो प्लस है वो बनाने की कोशिश की है, ठीक है। अब देखिए एक पीस बचा है ये वाला, देखिए प्लस बना लिया मैंने। अब देखिए इसके जो एज पीसेस और कॉर्नर पीस होते हैं वो एकदम कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। लाइक अगर यहाँ पर व्हाइट होता तो क्या होता है, यहाँ का एज पीस ऑरेंज और ब्लू, ठीक है। तो कैसे करेंगे, ऑरेंज और ब्लू को ढूंढेंगे हम कहाँ पे है, ये रहा ऑरेंज ब्लू, इसको क्या करेंगे, एक मिनट, सॉरी यार गलत हो गया, एक मिनट, ठीक है। हम क्या करेंगे, इसको लगाएंगे और मैच कर देंगे। अब आपको सबसे ज्यादा एक इजी ट्रिक ये बता देता हूं कि कलर neutral बनने के लिए सबसे इजी ट्रिक क्या है। आप जिस भी कलर का प्लस बना रहे हैं, लाइक मैं एक बार प्लस बना के आपको दिखा देता हूं, रेड कलर का दिखाता हूं आपको, और ये देखिए रेड कलर का प्लस बनाया। आपको क्या करना है, जो आपका रेड कलर है कॉर्नर में, उसके अलावा कौन से पीसेस हैं, येलो और ब्लू, तो आपको वो एज पीस ढूंढना है जो येलो और ब्लू कलर का हो, और बस फिर क्या करना है, सॉल्व कर देना है बस। ओके, सो ये टिप्स बहुत काम आएंगे अगर आप कलर neutral बनना चाहते हैं तो। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियोस तक आप सबसे पहले पहुंच जाएं। Okay friends, thank you for watching.